Hello everyone, welcome to second video of our Madhya Pradesh Land Revenue Code. In our previous video, we have discussed the basic concept and principles of land revenue administration in Madhya Pradesh. Today we will understand section 1 and 2 of Madhya Pradesh Land Revenue Code 1959. Section 1 जो कि हमें शीर्षक और प्रारंभिक प्रावधान बताती है। इस कोड के अंदर मध्य प्रदेश राज्य में भूमि राजस्व क्षेत्र में भूमि के कर, उत्पादन और प्रबंधन के संबंध में न्यायिक, प्रशासनिक और विधिक प्रावधानों की की जानकारी देता है। सेक्शन टू ए, इस संहिता में जो भी टर्मिनोलॉजी यूज़ की गई है सेक्शन टू में उन सभी टर्मिनोलॉजी की डेफिनेशन दी हुई है जो कि इस संहिता के अनुसार उप-, उपयोग की जाएंगी। सेक्शन टू ए सबसे पहले आता है आबादी। आबादी का अर्थ होता है किसी गांव का वह एरिया जो उस गांव के निवासियों के उपभोग उपयोग के लिए आरक्षित की गई हैं। आबादी का सीधा अर्थ है किसी गांव का रेसिडेंशियल एरिया जहां पे उस गांव के निवासी निवास करते हैं, किसी भी प्रकार से उस ज़मीन का उपयोग करते हैं, चाहे वो गौशाला बनाने के लिए, कोई भी देवभूमि के लिए और किसी भी ऐसे उद्देश्य के लिए जिसके लिए राज्य सरकार ने उस भूमि को आरक्षित किया गया है। सेक्शन टू बी एग्रीकल्चर यानी कृषि। कृषि के अंतर्गत आता है वार्षिक या नियतकालीन फसलों का, जिनमें चाहे सिंगाड़े लगाए गए हों, पान के खेती की गई हो या गार्डन के लिए उपयोग किया गया हो। हॉर्टिकल्चर, फलोद्यान मतलब ऑर्चर्ड, चारे या चराई के लिए उपयोग किए जाने वाली ज़मीन या नागरिक क्षेत्र की सीमा से पाँच किलोमीटर से दूरी पर स्थित पोल्ट्री फार्म, फिशरीज या पशुपालन। सेक्शन टू सी कृषि वर्ष, ऐसी कोई भी तारीख जो राज्य सरकार अपनी अधिसूचना में निर्धारित करे। जनरली कृषि वर्ष चालू होता है एक जुलाई से। सेक्शन टू डी बोर्ड, इस संहिता की धारा तीन के अनुसार गठित राज्य मंडल को बोर्ड कहते हैं। सेक्शन टू ई में आता है वास्तविक कृषक, कोई भी ऐसा व्यक्ति जो अपने स्वयं के द्वारा या अपनी किसी सबऑर्डिनेट के द्वारा कृषि का कार्य कराता है प्रत्यक्ष और अप्रत्यक्ष रूप से, उसे हम बोनाफाइड एग्रीकल्चरिस्ट कहते हैं। सेक्शन टू एफ सहकारी सोसाइटी, कोऑपरेटिव सोसाइटी। सहकारी सोसाइटी वह सोसाइटी हैं जो किसी राज्य सरकार के नियमों के अंतर्गत रजिस्टर्ड सोसाइटी हैं।
एफ वन विकास योजना, जो कि मध्य प्रदेश ग्राम तथा निवेश अधिनियम के अनुसार जो भी विकास योजना राज्य सरकार ने बनाई गई है वह। सेक्शन टू जी सरकारी वन, ऐसे वन जो भारतीय वन अधिनियम 1927 के अधीन आरक्षित किए गए हैं। टू एच सरकारी पट्टेदार, वह व्यक्ति जो राज्य सरकार से इस संहिता की धारा एक सौ इक्यासी के अनुसार जमीन होल्ड किए हुए है। सेक्शन टू आई खाता मतलब होल्डिंग, ऐसा कोई भी भूखंड जिस पर भू राजस्व अलग से निर्धारित किया गया हो और वह किसी एक पर्टिकुलर टेन्योर के लिए दी गई हो। सेक्शन टू सी कृषि वर्ष, ऐसी कोई भी तारीख जो राज्य सरकार अपनी अधिसूचना में निर्धारित करे। जनरली कृषि वर्ष चालू में आता है वास्तविक कृषक, कोई भी ऐसा व्यक्ति जो अपने स्वयं के द्वारा या अपनी किसी सबऑर्डिनेट के द्वारा कृषि का कार्य। सेक्शन टू के भूमि, भूमि का अर्थ है धरती की सतह का कोई भी भाग, चाहे वह जल के नीचे हो या ना हो। जहाँ भी इस संहिता में धरती शब्द आया है उससे ये माना जाएगा कि धरती से जुड़ा हुआ कोई भी अटैचमेंट, जैसे कि कोई वृक्ष जो उस धरती से जुड़ा हुआ है उसको धरती का ही भाग मानेंगे, उसकी अलग से कोई इंडिपेंडेंट आइडेंटिटी नहीं रहेगी। सेक्शन टू एल भूमिहीन व्यक्ति, वह व्यक्ति जो वास्तविक कृषक है, जो अकेले या अपने कुटुंब के अन्य सदस्यों के साथ संयुक्त रूप से कोई भूमि धारण नहीं करता है। इस संहिता में कुटुंब का अर्थ है वह व्यक्ति, उसकी पत्नी या पति, संतान तथा उसके माता-पिता। Section two M land record, ऐसे रिकॉर्ड जो इस संहिता द्वारा मेंटेन किए गए हैं उनको लैंड रिकॉर्ड बोलते हैं। एम वन भू राजस्व, किसी भूमि के लिए राज्य सरकार को दिए जाने वाला धन, चाहे वह कर के रूप में हो, प्रीमियम के रूप में हो, लगान के रूप में हो, पट्टा धन हो, उसको हम Land Revenue कहते हैं। सेक्शन टू एन विधि व्यवसायी, इसका मतलब होता है लीगल प्रैक्टिशनर, जो एनरोल्ड एडवोकेट्स होते हैं वह इस कैटेगरी में आते हैं। Section two O mango grove, आम का बगीचा। ओ ए बाजार मूल्य, किसी भूमि का वह मूल्य जो कलेक्टर की गाइडलाइंस द्वारा निर्धारित किया गया हो। टू पी फलोद्यान ओर्चर्ड, फलों के वृक्ष को लगाए जाने को फलोद्यान कहते हैं।
सेक्शन टू क्यू भूखंड संख्यक, जिसका मतलब होता है plot number. Section two R recognised agent, वह व्यक्ति जिस पक्षकार ने ऐसी कार्रवाई में उसकी ओर से आवेदन करने एवं अन्य कार्य करने के लिए मुख्तियारनामा के अधीन अधिकृत किया हो, हुआ हो, यानी कि पावर ऑफ अटर्नी द्वारा उसको अधिकार दिए गए हो कि वह उसकी ओर से कोई भी आवेदन देकर कार्रवाई कर सकता है, और वह व्यक्ति जिसे ऐसे पक्षकार ने ऐसी कार्रवाइयों में उसकी ओर से उपसंजित होने के लिए लिखित में प्राधिकृत किया गया है। सेक्शन टू एस क्षेत्र रीजन, इसको पाँच कैटेगरी में डिवाइड किया गया है। महाकौशल क्षेत्र, मध्य भारत क्षेत्र, भोपाल क्षेत्र, विंध्याचल प्रदेश क्षेत्र और सरोज क्षेत्र। सेक्शन टू टी लगान मतलब रेंट, पट्टेदार द्वारा भूमि स्वामी को, और यदि सरकारी पट्टेदार है तो सरकार को उसके द्वारा दिए गए धन या वस्तु के रूप में दिया जाना, उसे हम लगान कहते हैं। सेक्शन टू वी राजस्व वर्ष, वह वर्ष जो राज्य सरकार अपनी अधिसूचना में जारी करती है। Section two V one sector, नागरीय क्षेत्र की कोई भी भूमि के भाग को सेक्टर कहते हैं। We to सेवा भूमि, नागरीय क्षेत्र में ऐसी भूमि जो किसी कुटवार को उसकी पदवी के दौरान कृषि कार्य के लिए दी गई है। सेक्शन टू डब्ल्यू सर्वेक्षण संख्या का उपखंड, Survey No. को सेपरेट पार्ट्स में डिवाइड करने को sub division of survey number कहते हैं। Section two X survey number, इसको खसरा नंबर भी कहा जाता है। पट्टाधारी कृषक, विंध्या प्रदेश में दिनांक एक जून उन्नीस सौ उनसठ से तहसीलदार द्वारा जिन किसानों को पट्टा दिया गया था उन किसानों को दिनांक 2 अक्टूबर उन्नीस सौ उनसठ से इस संहिता के अनुसार भूमि स्वामी हक दे दिया गया है। सेक्शन टू जेड भूमिधारी, भूमिधारी का अर्थ है वह व्यक्ति जो राज्य सरकार से भूमि धारण करता है और जो इस संहिता के उपबंध के अधीन भूमि स्वामी या भूमि स्वामी समझा जाता है। Section two Z one timber trees, timber trees का अर्थ होता है वह लकड़ियाँ जो इमारत बनाने में प्रयोग की जाती हैं। इनके कई प्रकार होते हैं, उनके कुछ चुनिंदा प्रकार स्क्रीन पर दर्शित हैं।
सेक्शन टू जेड टू, खेती करना। वह व्यक्ति जो अपने स्वयं के श्रम के द्वारा, अपने कुटुंब के किसी भी सदस्य के श्रम के द्वारा या मजदूरी पर, जिसकी मजदूरी नगद या वस्तु के रूप में दी गई हो किंतु फसल के अंश के रूप में ना दी गई हो, उसे स्वयं खेती करना कहते हैं। सेक्शन टू जेड थ्री, दखल रहित भूमि। ऐसी भूमि जो आबादी या सेवा भूमि से या किसी भूमि स्वामी या सरकारी पट्टेदार द्वारा धारित ना की गई हो। सेक्शन टू जेड फोर, नगरीय क्षेत्र। वे क्षेत्र जो नगरपालिका की सीमाओं के अधीन आते हैं उन्हें नगरीय क्षेत्र कहते हैं। सेक्शन टू जेड फाइव, ग्राम। ऐसा कोई भी क्षेत्र जो राज्य सरकार द्वारा भू सर्वेक्षण में ग्राम के रूप में घोषित कर दिया गया है उसे हम ग्राम कहते हैं। Okay, thank you viewers for watching our YouTube channel. Please give your valuable feedback in the comment box below.